एक छोटी स्माइल और स्ट्रॉन्ग विल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, Current Affairs के इस सीरीज में हम लोग नवंबर महीने के पार्ट फोर में 24 नवंबर से 30 नवंबर तक के Current Affairs के सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखेंगे। दोस्तों, रियल टाइम में और डिटेल्स Current Affairs की जानकारी के लिए आप मेरे साथ टेलीग्राम पर एट द रेट aryashaala में जुड़े रह सकते हैं। और दोस्तों, आपको पता है प्रत्येक क्वेश्चन के साथ बहुत सारे एडिशनल इन्फॉर्मेशन की भी प्राप्ति होती है, तो बहुत गौर के साथ स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल में वातायन लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया? शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक को। नेक्स्ट, पुस्तक reporting India my seventy year journey as a journalist के लेखक कौन है? प्रेम प्रकाश। यदि चित्रा बनर्जी की बात करें तो वर्तमान में इनकी एक पुस्तक आई थी the last queen. Ruskin Bond की हाल की पुस्तक है how to be a writer और राधा कृष्णन प्रकाशन इनका एक हाल की पुस्तक है बोस्कियाना। नेक्स्ट, फ्लीट नामक नया फीचर किसने लॉन्च किया है? तो ट्विटर ने फ्लीट नामक एक नया फीचर लॉन्च किया है। नेक्स्ट, पक्षी बिलो बार्बलर के बारे में कौन सा कथन असत्य है? इसका चौथा कथन असत्य है क्योंकि इसे हाल में कर्नाटक में नहीं बल्कि केरल के पंचकुड़ी जो तिरुवनंतपुरम में है वहां पे देखा गया है। इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम है फाइलोस्कोपस ट्राइसिलस। यह लॉन्गेस्ट माइग्रेटिंग स्मॉल बर्ड है। यह उत्तरी शीतोष्ण यूरोप और पैलिएट्रिक में प्रजनन करता है। तो इतना पॉइंट इसके बारे में याद रखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में किस देश के खोजकर्ताओं ने ईरान की मदद से देश में स्वात जिले में भगवान विष्णु की 1300 साल पुराने मंदिर की खोज की है? तो पाकिस्तान ने ईरान के खोजकर्ताओं की मदद से देश के स्वात जिले में भगवान विष्णु के 1300 साल पुराने मंदिर की खोज की है। नेक्स्ट, अपनी पहली डिजिटल ऐप आनंदा किसने लॉन्च किया? इसे एलआईसी ने लॉन्च किया है। तो ये आनंदा क्या है? तो आनंदा है Atmanirbhar agents new business digital application. Next, पूर्वोत्तर का पहला गौशाला अस्पताल सुरभि आरोग्यशाला कहाँ खोला गया है?
इसे असम में खोला गया है, तो यह भी ध्यान रखना है कि असम में पूर्वोत्तर का पहला गौशाला अस्पताल खोला गया जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम है सुरभि aryashaala। नेक्स्ट, हाल में आदित्य विक्रम बिरला कला शिखर पुरस्कार से किन्हें सम्मानित किया गया है? नसीरुद्दीन शाह को हाल में आदित्य विक्रम बिरला शिखर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यदि सोनू सूद की बात करें तो वर्तमान में इन्हें ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। हरीश कोटेचा को वर्तमान में इंद्रानिस लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और ऐश्वर्या श्रीधर को wild life photographer of the year से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाराणसी से चुराए गए 18वीं सदी की अन्नपूर्णा प्रतिमा को लौटाने का फैसला किया है। कनाडा ने लौटाने का फैसला किया है। नेक्स्ट, हाइड्रोजन से चलने वाली विश्व की पहली डबल डेकर बस चलाई गई। स्टॉकहोम में चलाई गई हाइड्रोजन से चलने वाली विश्व की पहली डबल डेकर बस। <coughs> यदि इस बस की बात करें तो यह क्या है कि यह कार्बन डाइऑक्साइड के बदले क्या करेगा, वाटर की उत्पत्ति करेगा। जैसे क्या होता है कि जब पेट्रोलियम पदार्थ जलता है तो क्या उत्पन्न करता है, CO2 उत्पन्न करता है प्लस वाटर की उत्पत्ति करता है। लेकिन चूंकि इसमें हाइड्रोजन को प्रयोग किया गया है तो हाइड्रोजन जो है वह ऑक्सीजन की उपस्थिति में जलने के कारण क्या बनाएगा, वाटर की उत्पत्ति करेगा। नेक्स्ट, चापरे वायरस कहाँ देखा गया है? तो इसे बोलिविया में देखा गया है चापरे वायरस को। नेक्स्ट, भारत का पहला मॉस गार्डन खोला गया कहाँ? नैनीताल उत्तराखंड में खोला गया है भारत का पहला मॉस गार्डन। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस तूफान का नामकरण भारत के द्वारा किया गया? गति का नामकरण जो है वह भारत के द्वारा किया गया है। निवार, निवार का नामकरण किसके को द्वारा किया गया है? तो ईरान के द्वारा किया गया है, यह भी ध्यान रखना है। अब यह भी बात कर लेते हैं कि निवार, निवार हाल में आया हुआ एक तूफान था जो west of way of Bengal में आया था। वे ऑफ बंगाल में आने के कारण यह तमिलनाडु और पुडुचेरी के क्षेत्रों को प्रभावित किया था। अम्फन तूफान पश्चिम बंगाल और उड़ीसा को प्रभावित किया था। निसर्ग, निसर्ग जो है वह अरब सागर में आया था और यह मुख्य रूप से महाराष्ट्र और गुजरात को प्रभावित किया था, तो इतना ध्यान रखना है। और यह जो गति, गति जो है यह अफ्रीका को प्रभावित किया था। एक्चुअली यह भारत में आने वाला था लेकिन इसके गति में, इसके दिशा में परिवर्तन के कारण यह अफ्रीका को जाकर के प्रभावित किया था। नेक्स्ट, अपेक 2020 के संबंध में कौन सा कथन असत्य है?
इसका चौथा कथन असत्य है क्योंकि एम वेंकैया नायडू ने नहीं बल्कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसके भारतीय प्रतिनिधित्व के रूप में भाग लिया था। बाकी ये सब कथन भी सत्य है। शिखर सम्मेलन जो है वह मलेशिया में, मलेशिया के प्रधानमंत्री यासीन, मलेशिया के प्रधानमंत्री कौन है? यासीन की अध्यक्षता में संपन्न हुआ था। इसमें अपेक 2020 के लिए न्यूजीलैंड को अध्यक्षता प्रदान की गई और एपेक, एपेक पुत्रजाया विजन 2020 को स्वीकार किया। सॉरी, पुत्रजाया विजन 2040 को इसमें स्वीकार किया गया है। तो यह भी ध्यान रखना है कि पुत्रजाया विजन 2040 यह किससे संबंधित है? तो यह एपेक से संबंधित है। नेक्स्ट, चांग ई फाइव चंद्रमा के लिए अंतरिक्ष यान किसने लॉन्च किया है? इसे चीन ने लॉन्च किया है। हाल ही में F star, F star six D, उसके बाद लॉन्ग मार्च फाइव रॉकेट भी लॉन्च किया गया है चाइना के द्वारा। तो यह भी ध्यान रखें, एफ स्टार सिक्स डी और चांग ई फाइव यह दोनों जो है वह चीन के द्वारा हाल में लॉन्च किया गया उपग्रह है। नेक्स्ट, किस पीएसयू ने महानदी बेसिन में भूकंपीय अभियान की शुरुआत की है? ऑयल इंडिया ने, ऑयल इंडिया जो है वो भारत की एक पीएसयू है, यानी कि पब्लिक सेक्टर यूनिट है, जो महानदी बेसिन में भूकंपीय अभियान की शुरुआत की है। नेक्स्ट, हाल में भारत और सिंगापुर के बीच नेवल अभ्यास सिम्बेक्स 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका अंडमान सागर में सिम्बेक्स 2020 का आयोजन किया गया। तो यह भी ध्यान रखना है कि सिम्बेक्स जो है वह भारत और सिंगापुर के बीच चलाया जाने वाला नेवल अभ्यास है, ठीक है, यानी कि नेवी के द्वारा चलाने वाला यह युद्धाभ्यास है। नेक्स्ट, हाल में मेघालय की राजधानी शिलोंग में होने वाली किस महोत्सव को रद्द कर दिया गया है? चेरी ब्लॉसम महोत्सव जो कि मेघालय की राजधानी शिलोंग में आयोजित की जाती है, उसे कोविड नाइन्टीन के कारण रद्द कर दिया गया है। यदि हॉर्नबिल फेस्टिवल की बात करें तो हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है वो नागालैंड में मनाया जाता है। और बिहू, बिहू कहाँ का है? तो यह असम का त्यौहार है। नेक्स्ट, युवाओं के लिए उमंग ऐप का अंतर्राष्ट्रीय वर्जन किसने लॉन्च किया? तो इसे रविशंकर प्रसाद ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट, A T P two twenty twenty के विजेता कौन है? Daniil Medvedev. Next, Sentinel six Michael Freilich उपग्रह किसने लॉन्च किया?
नासा ने सेंटिनल सिक्स माइकल फ्रिलिच उपग्रह हाल में लॉन्च किया है। नेक्स्ट, नगरोटा घटना को देखते हुए ऑपरेशन 500 भारतीय सेना ने शुरू की, किसके खिलाफ? तो पाकिस्तान के खिलाफ। जो नगरोटा है, जम्मू कश्मीर में एक क्षेत्र है नगरोटा, वहाँ पे हाल में एक हमला हुआ था, कुछ घटनाएं देखी गई थी। तो यह घटना को देखते हुए ऑपरेशन 500 की शुरुआत भारतीय सेना ने की है। नेक्स्ट, भारत ने किस देश के लिए 80 मिलियन डॉलर लागत से 100 से अधिक परियोजनाओं की घोषणा की है? अफगानिस्तान में भारत सरकार ने 80 मिलियन डॉलर की सहायता से 100 से अधिक परियोजनाओं की घोषणा की है। नेक्स्ट, एलवीएस यानी कि लक्ष्मी विकास, लक्ष्मी विलास बैंक, लक्ष्मी विलास बैंक का डीवीएस इंडिया लिमिटेड में विलय आरबीआई के बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 के किस धारा के तहत किया गया? धारा 45। तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, यह तो ध्यान रखना ही है कि लक्ष्मी विलास बैंक का डीवीएस इंडिया लिमिटेड में विलय कर दिया गया है हाल में, तो आरबीआई ने इसका विलय किया है। तो आरबीआई का कौन सा नियम है? तो आरबीआई के बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 के धारा 45, इसके तहत एलवीएस को डीवीएस इंडिया लिमिटेड में विलय कर दिया गया, तो ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट, टाइगर रिजर्व, किस टाइगर रिजर्व ने टी इंटू टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? पीलीभीत टाइगर रिजर्व में यह क्या हुआ है कि यह जो पीलीभीत टाइगर रिजर्व है यह अपने क्षेत्र में जो टाइगर का संख्या है उसका संख्या कुछ खास टाइम पीरियड में डबल कर दिया है, यानी कि टाइगर, टाइगरों का संख्या डबल होने के कारण टी इंटू टू अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से इसे सम्मानित किया गया है। यह भी ध्यान रखना है कि गिर टाइगर रिजर्व, गिर का है गुजरात में और जिम कॉर्बेट जो है वह उत्तराखंड में पाया जाता है। नेक्स्ट, ब्रह्मोस मिसाइल का लैंड अटैक संस्करण का सफल परीक्षण किया गया, कहाँ से? अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से किया गया है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन संघ का अध्यक्ष किन्हें बनाया गया है? बोडोर अल कासमी। ठीक है, बोडोर अल कासमी को वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन संघ का अध्यक्ष बनाया गया है। इन्हें 2021 से 2023 तक के लिए अध्यक्ष बनाया गया है, बनाया गया है, यानी कि यह कहा जा सकता है कि 2020 के लिए। तो 2020 के लिए अध्यक्ष कौन है? तो अभी वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है वह है ह्यूगो सेजर। ठीक है, तो ह्यूगो सेजर अभी वर्तमान में इसके अध्यक्ष यानी कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकाशन संघ के अध्यक्ष है और बोडोर अल कासमी को 2021 से 23 के बीच के लिए इसका अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट, हाल में आवश्यक सेवा रख रखाव अधिनियम लागू किया किसने? इसे उत्तर प्रदेश सरकार ने लागू किया है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन्हें ICC cricketer of the decade के लिए नहीं नामित किया गया है? ICC cricketer of the decade के लिए नामित नहीं किया गया है, तो इसका नन हो जाएगा, यानी कि लसित मलिंगा, कुमार संगकारा और रोहित शर्मा, इन तीनों को ICC cricketer of the decade के लिए नामित किया गया है। इसके अलावा Mahendra Singh Dhoni, Virat Kohli, Mitchell Starc, AB de Villiers को भी इसमें शामिल किया गया है। नेक्स्ट, कृपाल सिंह ने गुरु नानक देव के जीवन और विचारों पर आधारित पुस्तक का लोकार्पण किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो यह भी ध्यान रखना है कि गुरु नानक की जीवनी पर जो गुरु नानक के जीवन और विचारों पर आधारित जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक है कृपाल सिंह। यह भी ध्यान रखना है, कृपाल सिंह इसके लेखक है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका लोकार्पण किया है। नेक्स्ट, 26 नवंबर के शहीदों के सम्मान में हुतात्मा दलन का उद्घाटन किया गया। मुंबई में किया गया है हुतात्मा दलन का, जो 26 नवंबर के शहीद है उनके सम्मान में। नेक्स्ट, बिरसा मुंडा के जन्म दिवस 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में मनाया। किसने? मध्य प्रदेश ने। तो यह भी ध्यान रखना है कि बिरसा मुंडा का जन्म दिवस कब होता है? तो 15 नवंबर को होता है। और इसे यह भी ध्यान रखना है कि 15 नवंबर को झारखंड स्थापना दिवस भी मनाया जाता है, क्योंकि 15 नवंबर 2000 को ही क्या हुआ था कि झारखंड का बिहार से अलग करके एक नए राज्य का निर्माण किया गया था। 15 नवंबर क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है झारखंड के लिए? इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि यह बिरसा मुंडा का जन्म दिवस है। नेक्स्ट, वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष कौन है? ग्रेग बार्कले, न्यूजीलैंड के ये वर्तमान में आईसीसी के अध्यक्ष हैं और मनु साहनी इसके सीईओ हैं, यह भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट, इंडियन नेवी के लिए डीआरडो डीआरडीओ द्वारा विकसित heavy weight anti anti submarine torpedo का नाम क्या है? इंडियन नेवी के लिए डीआरडो डीआरडीओ द्वारा विकसित heavy weight anti submarine torpedo, इसका नाम है Varunastra. Next, T Zircon hypersonic cruise missile का सफल परीक्षण किया गया।
रूस के द्वारा टी सिरकॉन नामक हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया है। नेक्स्ट, अंतर्देशीय मत्स्य पालन राज्यों में श्रेष्ठ कौन है? अंतर्देशीय मत्स्य पालन राज्यों में श्रेष्ठ कौन है? उत्तर प्रदेश जो है वह श्रेष्ठ है। नेक्स्ट, अपने कर्मचारियों के लिए डिजिटल ऑनलाइन मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है। रेल मंत्रालय ने अपने कर्मचारियों के लिए डिजिटल ऑनलाइन मानव संसाधन प्रबंधन प्रणाली की शुरुआत करने की घोषणा की है। नेक्स्ट, एनएसए यानी कि national security adviser Ajit Doval की 27 से 28 नवंबर के श्रीलंका यात्रा की उपलब्धियों में कौन सा कथन असत्य है? यानी कि 27 से 28 नवंबर के बीच एनएसए यानी कि national security adviser Ajit Doval की श्रीलंका यात्रा थी, तो इसमें क्या-क्या कार्य हुआ था इसके बारे में इस क्वेश्चन से जानकारी मिलेगी। तो इसका पहला कथन जो है वो असत्य है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ यूएसए के जगह पर जापान हो जाएगा, ठीक है, बाकी सब कथन सत्य है। तो यह सब कथन जो है बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, यह भी ध्यान रखना है। तो इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले इस क्वेश्चन से ये जानकारी मिलती है कि हाल में एनएसए अजीत डोभाल का श्रीलंका यात्रा हुआ था सत्ताईस अट्ठाईस नवंबर को। दूसरा पॉइंट इससे जानकारी मिलती है कि जापान और श्रीलंका, जापान, श्रीलंका और भारत के सहयोग से पूर्वी कंटेनर टर्मिनल के विकास पर सहमति हुई है। भारत, श्रीलंका और मालदीव के लिए कोलंबो में समुद्री सुरक्षा सचिवालय की स्थापना की मंजूरी दी गई है। तमिल नेता आर संग संपतन, तमिल नेता आर संपतन के साथ भी बैठक हुई की गई थी और कोलंबो पोर्ट के विकास में पंद्रह प्रतिशत पंद्रह प्रतिशत भारतीय हिस्सेदारी, इक्यावन प्रतिशत श्रीलंका की हिस्सेदारी और इसमें जापान का जो हिस्सेदारी रहेगा वो जीरो पॉइंट वन परसेंट की दर से ऋण देना, इस पे सहमति हुई है कोलंबो पोर्ट को विकसित करने के लिए। तो ये सारे पॉइंट को ध्यान रखना है अजीत डोभाल का श्रीलंका यात्रा जो हुआ था उसके संबंध में। नेक्स्ट, टीसीए के टीसीएस के पहले सीईओ जिनका छियानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया वो कौन थे? Fakir Chandra Kohli. Next, fit India school week के दूसरे संस्करण का शुरुआत किया गया।
खेल मंत्री किरण रिजिजू के द्वारा। नेक्स्ट, भारत भारत अफगानिस्तान में मैदान नदी पर बनाने की घोषणा की है। सहतूत डैम, यानी कि मैदान नदी का है, यह भी ध्यान रखना है। तो मैदान नदी जो है वो अफगानिस्तान में है, ठीक है, मैदान नदी जो है वो अफगानिस्तान में, यहाँ पर सहतूत डैम बनाने की घोषणा भारत सरकार ने की है। एक पॉइंट और भी ध्यान रखना है कि सलमा डैम वह भी अफगानिस्तान में ही है, इसे भी भारत सरकार के द्वारा ही बनाया गया है, लेकिन हाल में सहतूत डैम को बनाने की घोषणा की गई है भारत सरकार के द्वारा। नेक्स्ट, विवादास्पद O S H and W C code किस मंत्रालय ने जारी किया है? श्रम मंत्रालय ने जारी किया है O S H and W C code. Next, किस मलयालम फिल्म को तिरानवेवें ऑस्कर के लिए आधिकारिक प्रविष्टि मिली है? जल्लीकट्टू को। यह छपाक, शकुंतला देवी और गुंजन, ये सबको शामिल करने की बात की गई थी, लेकिन इन सबको पछाड़ते हुए जल्लीकट्टू को नाइन्टी थर्ड ऑस्कर के लिए नामित किया गया है। इसके डायरेक्टर कौन है? तो इसके डायरेक्टर है Lijo Jose Pellissery. Next, B R O यानी कि बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के अध्यक्ष कौन है? तो राजीव चौधरी को वर्तमान में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन का अध्यक्ष बनाया गया है। यदि विशाल वी शर्मा की बात करें तो विशाल वी शर्मा को वर्तमान में यूनेस्को में भारतीय अस्थायी प्रतिनिधि के रूप में शामिल किया गया है। अनिल धस्माना यह एन टी आर ओ के अध्यक्ष के रूप में इनकी नियुक्ति की गई है। और अपूर्वा चंद्रा को I L O यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के गवर्निंग बॉडी के अध्यक्ष के रूप में शामिल किया गया है, यानी कि अध्यक्ष बनाया गया है इन्हें। नेक्स्ट, फीफा रैंकिंग में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इसमें एक सौ चौथा स्थान प्राप्त हुआ है। ब्राजील को पहला स्थान प्राप्त हुआ है, फ्रांस दूसरा और ब्राजील तीसरा, बेल्जियम पहला, सॉरी बेल्जियम पहला, फ्रांस दूसरा और ब्राजील तीसरा। और भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो एक सौ चौथा स्थान प्राप्त हुआ है फीफा के द्वारा। Next, climate change knowledge portal किसने लॉन्च किया? तो पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने क्लाइमेट चेंज नॉलेज पोर्टल को लॉन्च किया है। नेक्स्ट, विदेश मंत्री ने हाल में दो दिवसीय यात्रा की।
वर्तमान में सेशल्स की दो दिवसीय यात्रा यात्रा पर गए थे। सेशल्स के राष्ट्रपति कौन है यह भी ध्यान रखना है। तो बेवल राम कला, राम कलाम जो भारतीय मूल के बिहार के हैं, उन्हें उनका भी नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, यह भी ध्यान रखना है। नेक्स्ट, पगार बुक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है किसे? अक्षय कुमार को पगार बुक ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नेक्स्ट, खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल महासंघ के अध्यक्ष के रूप में, सॉरी, खेल मंत्रालय ने राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता प्रदान की है किसे? तो भारतीय तीरंदाजी संघ को राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता प्रदान की है खेल मंत्रालय। तो यह भी ध्यान रखना है कि राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में जो मान्यता प्रदान किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो खेल मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। तो हाल में भारतीय तीरंदाजी संघ को राष्ट्रीय खेल महासंघ के रूप में मान्यता प्रदान की गई है। नेक्स्ट, महादेवप्पा मोलारा के नाम से किस रेलवे स्टेशन का नाम रखा गया है? तो हावड़ी रेलवे स्टेशन है कर्नाटक में, इसका नाम बदलकर महादेवप्पा मेलारा नाम रखा गया है। नेक्स्ट, हाल में भारत के किस देश के साथ पर्यावरण और जैव विविधता संरक्षण के क्षेत्र में समझौता हुआ है? तो फिनलैंड के साथ जैव विविधता संरक्षण के लिए और पर्यावरण संरक्षण के लिए समझौता किया गया है फिनलैंड के साथ। नेक्स्ट, चार दिसंबर को आयोजित संयुक्त आर्थिक मंच के चौथे संस्करण का उद्घाटन किसने किया? के पलानीस्वामी। आपको बताना है के पलानीस्वामी कौन है। नेक्स्ट, बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति कौन है, कौन बनाए गए हैं? रोम कार्ल क्रिश्चियन कबोर, ठीक है, रोम कार्ल क्रिश्चियन कबोर जो है उन्हें बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है। यदि श्री सागस्ती, श्री सागस्ती की बात करें तो वर्तमान में इन्हें पेरू के राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त किया गया है। असलेन और टाडा इन्हें आइवरी कोस्ट का, और जॉन मोगुफुली इन्हें तंजानिया का राष्ट्रपति नियुक्त किया गया है। तो ये सब पॉइंट भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट, कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2020 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है किसे?
क्वारंटाइन को। और कॉलिंस डिक्शनरी, कॉलिंस डिक्शनरी ने लॉकडाउन को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया था। तो यह भी ध्यान रखना है, लॉकडाउन को कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया और क्वारंटाइन को कैम्ब्रिज डिक्शनरी ने 2020 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। नेक्स्ट, उन्नीस सौ इकहत्तर, एक हज़ार नौ सौ इकहत्तर किलोमीटर की साइकिल अभियान के भारतीय सेना ने आयोजन किया, कहाँ पे? तो इसका 4 हो जाएगा, बोथ 1 एंड 2, यानी कि राजस्थान और गुजरात, इन दोनों जगहों पर 1971 किलोमीटर का एक साइकिल अभियान की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट, सितंबर तिमाही 2020 में भारतीय जीडीपी में गिरावट आई two point sorry seven point five percent. इसके साथ यह सेट समाप्त होता है। इसे बनाने के बाद अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में ज़रूर ध्यान डालें। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि इन क्वेश्चंस को बार-बार करके आपको देखना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेशन भी दिए गए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके क्वेश्चंस के लिए। बहुत सारे इसमें से क्वेश्चन निकाले जा सकते हैं। तो थैंक यू देखने के लिए।